So hello everyone, this is Priyanshu, मैं सभी का स्वागत करता हूँ फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow। तो आज की मैं वीडियो लेके आया हूँ NEET PG aspirants के लिए, जो लोग अभी अपनी तैयारी कंटिन्यू करके रखे हुए हैं, उसी से रिलेटेड मैं कुछ टॉपिक्स लेके आया हूँ जो कि डाउट्स मेरे पास आ रहे थे का आप स्टूडेंट्स के, जैसे कि रजिस्ट्रेशन डेट का क्या अपडेट है, कब से रजिस्ट्रेशन खुलने वाले हैं आपके, क्या इस साल भी आपकी रिवाइज कट ऑफ वो जीरो होगी या नहीं होगी। साथ ही साथ आपकी सीट इंक्रीजमेंट को लेकर था कि सीट मैट्रिक्स कब तक क्या आएगी, कितनी क्या सीट इस साल भी आपको इंक्रीज होते हुए दिखाई देगी और One Nation One Counseling का भी क्या सिनेरियो इस बार देखने को मिल सकता है या नहीं। तो यही सारी चीजें और भी डिटेल में आपको बताऊंगा, सारी चीजें सारी जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूं इस वीडियो में और ये टॉपिक्स आपकी क्लियर करने की कोशिश करूंगा आपकी इस वीडियो में। बाकी वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी के लिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो कोई भी हमारे चैनल पर नया है प्लीज हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अपडेट्स आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। साथ ही साथ अगर आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेकआउट करते कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं, जैसे कि मैंने बताया था, जो कि हमारा पहला टॉपिक है आपका NEET PG की रजिस्ट्रेशन अपडेट को लेकर। तो देखिए, जैसे कि आपको मालूम होगा, जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो कहीं ना कहीं आपका twenty fifth of April to second या फिफ्थ ऑफ मई तक आपको देखने को मिल जाएगा। आपकी जो application form है उसकी विंडो आपकी ट्वेंटी फिफ्थ के बाद से आपको देखने को खुलते हुए दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि ये इलेक्शंस की वजह से आपको थोड़ा बहुत डिले हो रहा था, वरना ये जो आपकी डेट है वो और भी पहले आपके जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है वो और भी पहले आपके खुलते हुए दिखाई देने वाले थे। हालांकि पर कोई इशू नहीं है, आपका बहुत जल्द ही आपको रजिस्ट्रेशन भी देखने को मिलेगा लास्ट अप्रैल तक। और साथ ही साथ आपकी फिर उसके बाद आपका जैसे कि मालूम है एक महीने के लिए आपकी विंडो खुलती है, फिर उसके बाद आपका करेक्शन फॉर्म अगर किसी का कुछ गलत हो जाता है तो उसके लिए आपको करेक्शन विंडो भी ओपन होती है, जो कि दो से तीन दिन के लिए होती है मात्र। तो ये सारी चीजें अभी से आपको फॉलो करके रखनी है। साथ ही साथ इसमें मैं बता दूं आपको, जैसे कि आपका कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो आपका ईडब्ल्यूएस के लिए एलिजिबल होंगे, बट उन्होंने अभी तक अपना एलिजिबल सर्टिफिकेट नहीं बनाया होगा, तो अभी भी आप तुरंत के तुरंत प्रोसीड कर सकते हैं ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट के लिए, क्योंकि टाइम अब आपके पास बहुत कम रह चुका है। जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं आपको अप टू डेट सारी चीजें आपको करनी पड़ेगी। उसी तरीके से अगर मैं बात करता हूँ ओबीसी एससी एसटी स्टूडेंट्स के लिए, तो उनको भी अपने जो सर्टिफिकेट्स हैं उसको रिन्यू करवाना पड़ता है, क्योंकि लास्ट थ्री मंथ्स या सिक्स मंथ का आपका रिन्यूअल सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आप counselling में वो रिजर्वेशन आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये सारी चीजें आपको अभी से ही रिन्यू और नहीं हुआ तो अभी भी आपको बनवाना तुरंत के तुरंत पड़ेगा, तो आप बनवा के रख लीजिए, क्योंकि क्या जब आपकी counselling स्टार्ट होगी उस टाइम आपको बहुत ज्यादा हेक्टिक, या जिस टाइम आपका application form स्टार्ट होगा उस टाइम बहुत आपका हेक्टिक शेड्यूल हो जाएगा और आपको समझ नहीं आएगा और फिर आप अप्लाई करेंगे तो आपको दिक्कत भी फेस होते हुए दिखाई दे सकती है। तो अभी भी आपके पास समय है, आराम से पंद्रह बीस दिन है, आप आराम से इजीली ओपन और जो भी चीजें हैं वो आप अपनी चीजें करवा सकते हैं। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ बाकी एनआरआई स्टूडेंट्स के लिए, जो चार लोग स्टूडेंट्स चाह रहे हैं कि वो एनआरआई सीट्स के लिए अवेल करें, तो उनके लिए भी स्पॉन्सर जो भी हैं वो सारी चीजें उनको भी अभी से तैयारी करके रखनी पड़ेगी, ताकि तभी आपको एनआरआई सीट प्रोवाइड हो पाए। तो ये सारी चीजें हैं। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ आपकी एनएमसी सीट इंक्रीजमेंट को लेकर, तो हर साल की तरह इस साल भी आपको Seat Increase देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं तीन से चार हजार सीटें इस साल भी आपकी इंक्रीज होगी। जैसे कि लास्ट ईयर आपने देखा था, हमने सारी सीट अपडेट भी आपको प्रोवाइड करी थी, किस दिन कितने कितने सीट्स आपकी इंक्रीज हुई हैं टोटल। तो इस बार भी जैसे जैसे सीट इंक्रीजमेंट का अपडेट आपको देखने को मिलेगा, हमारे पास जो भी नोटिफिकेशन आती है एनएमसी की, उस हिसाब से हम सारी चीजें आपको अपडेट करते रहेंगे वन बाई वन। तो आपको चैनल जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके रखना है और नोटिफिकेशन बेल भी आपको बना, बना के रखनी है, ताकि जो भी कोई हमारी लेटेस्ट वीडियो है आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फिर वहीं पर अगर बात करते हैं हम One Nation One Counseling के बारे में, तो देखिए एज सच कोई भी फर्दर अपडेट इस टॉपिक को लेकर नहीं आया है, क्योंकि ये टॉपिक जो देखा गया था वो लास्ट ईयर उठा था, जिसमें ये कहा गया था कि One Nation One Counseling को लेकर हम आगे प्रोसीड करेंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा हेक्टिक हो जाता है ऑल इंडिया की काउंसलिंग, फिर स्टेट की काउंसलिंग उस समय में। तो ऐसा कुछ अभी तक फर्दर अपडेट नहीं आया है एनएमसी के द्वारा, जो जिसमें ये कह सकते हैं कि एक काउंसलिंग ही आपकी होने वाली है इस सेशन में। तो आप उसके लिए आप बेफिक्र रहिए, क्योंकि जो भी कोई फर्दर अपडेट्स होगा एज सच वो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, और कैसे क्या प्रोसीड करना होगा उसकी भी हम डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे अगर ऐसा कुछ होता है तो। वहीं पर हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, हम बात करते हैं आपकी एन एम, सॉरी ये रिवाइज कट ऑफ को लेकर। जैसे कि लास्ट ईयर आपने देखा है कि कट ऑफ जो आपकी रिवाइज हो गई थी जीरो कर दी गई थी, क्या इस साल भी ऐसा होगा या नहीं? तो मैं कल की लास्ट ईयर की बात करता हूँ, तो ये जो रिवाइज कट ऑफ जीरो करी गई थी वो इसलिए करी गई थी ताकि जो भी जितनी भी सीट्स आपकी वैकेंट रहती थी हर साल वो वैकेंट ना रह सके। गवर्नमेंट तो यही चाहती है कि जितने भी सीट्स हैं कॉलेज इंडिया में कॉलेजेस की, सारी की सारी सीट्स फिल हैं, चाहे वो क्लिनिकल ब्रांचेस हो या नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस। इसी के अकॉर्डिंगली उन्होंने ये आ, कोशिश करी थी कि वो कट ऑफ रिवाइज कर ले, सॉरी जीरो कर देते हैं तो सारे बच्चे एलिजिबल हो जाएंगे, तो जो भी उनकी सीट्स वैकेंट रहती हैं कॉलेजेस की वो भी धीरे धीरे करके फिल आउट होके सब कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन एज सच अगर मैं बात करता हूँ तो इम्प्रूवमेंट की, तो इम्प्रूवमेंट में तो आपको देखने को मिला है थोड़ा बहुत, लेकिन इस साल भी लास्ट ईयर की साल भी आपकी सीटें वैकेंट गई हैं। हालांकि जो ज्यादा सीट, सीटें वैकेंट गई हैं वो आपकी नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस की हैं, लेकिन अगर पहले के डाटा से हम अगर मैनेज करते हैं, चेकआउट करते हैं, तो उस हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि जो आपका लास्ट ईयर का डाटा वो कहीं ना कहीं काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिला था आपकी नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस में। बाकी क्लिनिकल ब्रांचेस में भी कुछ सीटें वैकेंट गई हैं, जैसे कि कुछ स्टूडेंट ने एडमिशन ले लिया फिर उसके बाद उन्होंने छोड़ दिया, ठीक है, क्योंकि कुछ लोगों की प्रेफरेंस होती है कि थर्ड फोर्थ प्रेफरेंस रखी, जैसे सर्जरी रखी थर्ड पे, अब वो उसको उससे ब्रांच मिल गई, ठीक है, फिर वो सेटिस्फाई नहीं हो पाया, ठीक है, तो उसकी वजह से उसने सीट छोड़ दी बच्चे ने। तो ऐसे करके भी आपको होता है और बहुत सी सीटें आपकी कैंसिल भी हुई हैं और साथ ही साथ आपकी स्टे, स्पेशल स्टे वैकेंसी में जो भी सीट्स अलॉट हुई हैं उसमें भी काफ़ी स्टूडेंट ने छोड़ा है। मोस्ट प्रोबेबली अराउंड अगर मैं बात करता हूँ तो 30 से 40 स्टूडेंट इस साल भी डिवाइडेड होते हुए दिखाई देंगे, ऐसा जैसे लास्ट ईयर आपके डिवाइडेड हुए थे। तो उसकी भी एक प्रॉपर नोटिफिकेशन पब्लिश करती है एमसीसी, तो जैसे भी कुछ चीज़ें रहेंगी वो आपको हमारे थ्रू आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है जो भी मैंने टॉपिक्स आपसे कहे थे। इसके अलावा और भी कोई फर्दर डाउट्स हो counselling से रिलेटेड या फिर कोई भी फर्दर चीज़ें अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमको whatsapp कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी रखी है, आप वहां जाइए, वहां से हमको कांटेक्ट करिए, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे आपको गाइड करने में। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।